MOVIE की शुरुआत में दो आदमी को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां वो अपना ब्लड सेल करने आए रहते हैं और तभी एक लेडी आके नोमेक नाम के आदमी को लेके जाती है, जहां वो उसका ब्लड लेने वाले रहते हैं। तभी पता चलता है कि वो सब vampire हैं और vampire के लिए वो ब्लड वहां लेते हैं, पर उल्टा उन्हें एक शॉक लगता है जब नोमेक उन्हें कहता है हंसते हुए, मुझे vampire से नफरत है, और उन्हें कैमरे के सामने मार देता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर ब्लेड को कुछ vampire को मारते हुए दिखाया जाता है, जहां वो whistler को ढूंढ रहा होता है और एक vampire से उसे पता चलता है कि whistler कहाँ है और उसे वहां लेके पहुंचता है, जहां कुछ गोली चलती है, पर वो सबको वहां मार के एक ट्यूब से whistler को निकालता है और अपने सेफ प्लेस पे लेके जाता है, जहां अस्कर्ड नाम का एक दूसरा आदमी देखने को मिलता है जो ब्लेड के साथ whistler की जगह काम कर रहा होता है। दोनों whistler को एक रूम में लेके जाके बैठा देते हैं और तभी ब्लेड उसे एक इंजेक्शन देता है और कहता है, अगर ये काम किया तो ठीक, वरना मुझे तुम्हें मारना होगा कल सुबह। और उसे बंद करके अपने रूम में जाके बैठ जाता है, जहां वो अपनी पुराने बातें सोच रहा होता है whistler के साथ। उसके बाद सुबह होते ही जब वो जाके देखता है तो whistler अपने पुराने कंडीशन में रहता है और वहां से ब्लेड के साथ बाहर आके स्कर्ट के पास जाता है, जहां ब्लेड whistler को स्कर्ट के बारे में बताता है और तभी उनकी वार्निंग अलार्म बज उठती है। तभी उन्हें पता चलता है कि कोई घुसपैठिया आया है और ब्लेड अपने स्वॉर्ड लेके आता है। तभी दो निंजा टाइप के लोग वहां आते हैं और ब्लेड और उनमें लड़ाई होती है, जहां ब्लेड को एक टाइम पे हरा ही चुके थे। तभी उनमें से एक कहता है उसे मारना मत, और वो ब्लेड के पास आते हैं और वो कहते हैं कि vampire नेशन के पास से आए हैं उसकी हेल्प लेने के लिए। तभी ब्लेड उन्हें अपना फेस दिखाने को कहता है, जिसमें असड उस आदमी का नाम रहता है और उस लेडी का नाम nyssa रहता है। उसके बाद ब्लेड और सबको एक हेलीकॉप्टर से जाते हुए दिखाया जाता है, जहां वो एक vampire के सीक्रेट प्लेस पे उतरते हैं, जहां बहुत सारी सिक्योरिटी होती और वहां उतरने के बाद जब वो अंदर जाते हैं तभी vampire नेशन का जो हेड होता है damaskinos, उससे ब्लेड को मिलते हुए दिखाया जाता है, जहां वो ब्लेड को एक थ्रेट के बारे में बताता है जो करंट टाइम में vampire का दुश्मन है, पर जब vampire खत्म होंगे तभी वो ह्यूमन के पीछे आएगा और ये कह के वो ब्लेड को मना लेते हैं उसकी हेल्प करने के लिए, जहां ब्लेड उनके टीम को लीड करेगा जो उसे ही मारने के लिए ट्रेन किया जा रहा होता है। उसके बाद ब्लेड को उसके सेफ प्लेस पे दिखाया जाता है, जहां वो बात कर रहे होते हैं कि उन पे भरोसा करें कि नहीं, पर ब्लेड उनके प्लान पे चलना चाहता है। तभी नोमे को एक आदमी को बुलाते हुए दिखाया जाता है जो ड्रग्स बेच रहा होता है, जहां नोमेक उसे मार देता है और उसके साथी Reapers आके उसे खाने लगते हैं। उसके बाद ब्लेड को अपने एंटीडोट लेते हुए दिखाया जाता है, जहां nyssa उसे बुलाने आती है और ब्लेड वहां जाता है और उसकी टीम से मिलता है, जिसमें से एक Reinhardt नाम का आदमी ब्लेड से थोड़ा पंगा लेने को चाहता है। तभी ब्लेड उसके सर पे अपना एक छोटा बॉम्ब लगा देता है जो रिमोट से चलता है। उसके बाद nyssa ब्लेड से पूछती है अब हम क्या करें, तो ब्लेड कहता है कि हमें ऐसी जगह जाना है जहां बहुत सारे vampire हों। और तभी nyssa उसे अपने एक सिक्योर प्लेस पे लेके जाती है जो ब्लेड से बचने के लिए चुने गए हैं। तभी ब्लेड whistler को मना करके बाहर रहने को कहता है एक टेरेस पे, और वो सब अंदर जाते हैं जहां बहुत सारे vampire रहते हैं। तभी नोमैक को उसी फ्लोर के नीचे टनल में दिखाया जाता है जहां वो अपने साथी Reapers के साथ खड़ा रहता है। दूसरी ओर स्कर्ट अपने गाड़ी में स्क्रीन पे देख रहा होता है जो ब्लेड ने कैमरा सेट किया होता है अंदर जाके, और whistler बारिश में खड़ा अपने गन के साथ रहता है। तभी Reapers वहां आते हैं जहां अलग-अलग जगह पे वो उन सबसे लड़ते हुए दिखाया जाता है। तभी nyssa को नोमैक मिलता है और दूसरी ओर स्कर्ट पे भी अटैक होता है। वो अपनी गाड़ी में बैठा स्क्रीन पे सब देख रहा होता है। तभी बहुत सारे Reapers आके उसके गाड़ी पे अटैक करते हैं। तभी वो अपनी गाड़ी के लाइट ऑन करता है जिससे कुछ भाग जाते हैं और कुछ मारे जाते हैं। दूसरी ओर nyssa को पकड़े नोमैक ब्लेड के सामने आता है, जहां वो ब्लेड से पूछता मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ, एक दोस्त या दुश्मन या दुश्मन का दुश्मन दोस्त। तभी nyssa उसे मारकर हट जाती है और ब्लेड उसे गोली मारता है, पर उसे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है। और दूसरी तरफ Reinhardt और उसके साथी भी भिड़े रहते हैं, पर दूसरी ओर उनका एक साथी प्रीस्ट को बाइट लग जाता है और जब तक ब्लेड के साथ लड़ रहे नोमैक भी वहां से भाग निकलता है और लाइट हैमर को भी एक बाइट लग जाती है, पर वो अपने साथी से ये छुपा लेता है और प्रीस्ट को बदलते देख ब्लेड आके उसे मार देता है। तभी whistler वहां आता है। तब उनमें से एक उसे पूछता है तुम कहाँ गए थे। तब whistler कहता है चलो बताता हूँ, और उन्हें एक टनल की गेट पे लेके जाता है जहां उन्हें Reapers फंसा मिलता है जो टनल में जाते वक्त फंस गया होता है। तभी वो उसे देखते हैं और nyssa कहती है कि मुझे इसकी जांच करनी होगी जितना जल्दी हो सके। उसके बाद nyssa के डैड यानी vampire नेशन का जो फादर रहता है वो ब्लेड को फंसाने के लिए अपनी बेटी को मार सकता है, ये कह के अपनी ब्लड बाथ लेने चला जाता है। और दूसरी ओर nyssa और दूसरे सबको उस vampire किलर का एग्जामिन करते हुए दिखाया जाता है, जहां उनके दांत और ये सब देखकर वो इसका फायदा उठाने के लिए सोचते हैं। उसके बाद पूरे टीम को उस टनल में जाने के लिए प्रिपेयर होते हुए दिखाया जाता है।
जहां स्कर्ड और whistler को यूवी ग्रेनेड बनाते हैं और उसे सबके सामने लेके आते हैं और एक डेमो देते हैं यूवी ग्रेनेड से बना बॉम्ब का कैसे उसे स्टार्ट करना है। और जब उनका एक साथी पूछता है हम कहाँ जा रहे हैं, तब ब्लेड कहता है हम उनके पास नहीं, वो हमारे पास आएंगे। तभी nyssa एक डिवाइस देती है जिसमें से उस रीपर का निकाला हुआ लिक्विड निकलता है जो उन्हें अट्रैक्ट करेगा। उसके बाद उन्हें उसी टनल में दिखाया जाता है जहां वो अपने अपने रास्ते चुन के आगे बढ़ते हैं। तभी whistler को रेनहेड और उसका एक साथी उसे मारने लगता है अपने साथी को खोने के चलते, और तभी whistler वो रीपर वाला लिक्विड वहां छिड़क देता है जिससे कि रीपर आ जाए। और दूसरी ओर लाइट हैमर को रीपर बनते हुए दिखाया जाता है। जब वो किसी को खा रहा होता है तभी उसकी एक साथी आती है और उसे देखकर वहां से भागती है और जैसे ही मैनहोल खोलती है तो वो दोनों मर जाते हैं सनलाइट पड़ते ही। तभी Reinhardt को Reapers के कुछ ग्रुप उसकी तरफ आते हुए दिखते हैं। तभी वो यूवी बॉम्ब को 10 सेकंड में सेट करके सबको इन्फॉर्म करता है। तभी ब्लेड को जब ये पता चलता है तो वो nyssa के लिए भागता है उस बॉम्ब से बचाने के लिए। तभी nyssa को असद के साथ आगे पानी में बढ़ते हुए दिखाया जाता है जहां ब्लेड आके उन्हें पानी में से निकलने के लिए कहता है। तभी Reapers को असद पे अटैक करते हुए दिखाया जाता है जहां ब्लेड nyssa को कहता है जाके कहीं छुप जाओ और ब्लेड यूवी ग्रेनेड निकाल के एक्टिव कर देता है। और जब यूवी ब्लास्ट से भी मरते हैं पर जब तक nyssa कवर ले चुकी होती है उसके बाद उनमें से एक को whistler को मारते हुए दिखाया जाता है जहां Reapers आते हैं और उस पे अटैक करते हैं। उसके बाद दूसरी ओर ब्लेड nyssa के साथ वहां से भाग के Reinhardt तक पहुंचता है जहां वो उसे बताता है बॉम्ब कहाँ है और ब्लेड के कहने पे वहां से nyssa और Reinhardt निकल जाते हैं और ब्लेड बॉम्ब के पास जाता है जहां उसे Reinhardt से पता चलता है वो बताना भूल गया कि उसने उस बॉम्ब को जैम कर दिया है, पर ब्लेड उसे एक्टिव कर देता है एक हाथ मार के। और दूसरी ओर nyssa Reinhardt रीपर को मारते हुए जा रहे होते हैं पर एक टाइम पे वो बहुत सारे हो जाते हैं। तभी यूवी बॉम्ब ब्लास्ट होता है और सारे Reapers मर जाते हैं और nyssa भी अपने आप को बचाने के लिए पानी की गहराई में चली जाती है। दूसरी ओर whistler को दिखाया जाता है जहां नोमेक आता है उसके पास और कहता है घबराओ मत, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा अगर ये काम करोगे। और उसके कान में कुछ कहता है एक रिंग देख के। उसके बाद जब ब्लेड आता है उन Reapers को मार के वहां तो देखता है nyssa वहां थोड़ी जली पड़ी है। तब ब्लेड उसे अपने गोद में उठाता है। तभी कुछ लोग आते हैं और उसे शॉक देते हैं और तभी हमें पता चलता है कि वो ये सब एक चाल था damaskinos का Reinhardt के साथ मिलके। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर damaskinos के पास दिखाया जाता है जहां nyssa होश में आती है और अपने फादर को बताती है कि ब्लेड ने उसे बचाया है। तभी ब्लेड को दिखाया जाता है उनकी कैद में। फिर जब उसे होश आता है तो अपनी वेपन्स देखने लगता है, पर whistler बताता है उन लोगों ने सब वेपन ले लिए हैं। स्कर्ट भी वहाँ रहता है और whistler ब्लेड को बताता है कि वो पहले दिन से ही हमसे झूठ बोल रहे थे और नोमेक इवॉल्व नहीं हुआ, उसे बनाया गया है, उसी ने मुझे ये बताया है और मुझे मारा नहीं। तभी damaskinos वहाँ आता है अपने आदमियों के साथ और nyssa भी रहती है और सारा बात बताता है कि ये सच है, उसने ही उसे डिजाइन किया है ब्लेड जैसे vampire बनाने के लिए जो सिल्वर से ना मरे और न सनलाइट से, पर सनलाइट वाली कमी रह गई। और जो दूसरा बैच दिखाता है जो अभी कैप्सूल में होते हैं वो ब्लेड जैसे ही होंगे परफेक्ट उसके ब्लड लेने पे। तभी nyssa से ये सच पता चलता है उसने ही सारा काम ये किया है। उसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद Reinhardt damaskinos के जाते ही ब्लेड के लेग पे एक गोली चलाता है और whistler को मार के गिरा देता है। तभी ब्लेड उसके सर पर लगे बॉम्ब के लिए जब रिमोट निकाल कर प्रेस करता है तभी पता चलता है स्कर्ट भी उन सब के साथ मिला रहता है पहले दिन से ही। तभी ब्लेड कहता है मैं ये जानता था पहले दिन से ही और ये बॉम्ब फेक नहीं, और उस बॉम्ब का रिमोट प्रेस कर स्कर्ट को उड़ा देता है। तभी वहाँ के गार्ड आके ब्लेड को शॉक दे के गिरा देते हैं और दूसरी ओर ब्लेड के ब्लड को लेने के लिए तैयारी करते हुए दिखाया जाता है जिससे कि वो कैप्सूल में बन रहे vampire डे वॉकर हो जाए। तभी ब्लेड को वो ला के उस टेबल पे लेटा देते हैं और प्रोसेस चालू करते हैं। दूसरी तरफ Reinhardt को whistler को टॉर्चर करते हुए दिखाया जाता है जहां वो उसे अपने बात में बजाकर अपना हाथ खोल लेता है। तभी नोमा को उस जगह पे दिखाया जाता है। उसके बाद nyssa को अपने फादर से लड़ते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद जब ब्लेड बोलता है damaskinos के आदमी से कि नोमैक बदला लेना चाहता है जिसने उसे बनाया है, तभी वो आदमी कहता है कि हमें पता है पर वो ये लोकेशन नहीं जानता है। तभी ब्लेड कहता है वो अब जानता है और वैसे ही अलार्म बजने लगता है और वो उसे देख रहा होता है अंदर आते हुए। उसके बाद जब Reinhardt को भी स्क्रीन देखते हुए दिखाया जाता है, इसी का फायदा उठाते हुए whistler उसे मारकर ब्लेड का स्वॉर्ड और दूसरे वेपन लेके एक वेंटिलेटर से निकल जाता है। और जब वो आदमी उस स्क्रीन पे देख ही रहा होता है तभी whistler उसे गोली मारता है वेंटिलेशन के अंदर से और बाहर आके ब्लेड को आजाद कर देता है। पर जब तक ब्लेड का बहुत सारा खून गिर चुका होता है और वो ब्लड मांग रहा होता है, तभी नोमा को वहां के सारे गार्ड को मारते हुए दिखाया जाता है और चिल्ला रहा होता है फादर। उसके बाद कुछ गार्ड को damaskinos के पास आते हुए दिखाया जाता है उसे बचाने के लिए और सब आके गेट पे खड़े हो जाते हैं और जब वो आता है तो सब उस पे गोली चलाने लगते हैं पर उस पे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो सारे गेट को तोड़ के अंदर आ जाता है। पर damaskinos वहां से भाग निकलता है अपनी बेटी के साथ एक लिफ्ट से और दूसरी ओर ब्लेड को damaskinos के ब्लड बाथ की ओर जाते हुए दिखाया जाता है। पर Reinhardt आता है और एक गोली चलाता है पर ब्लेड उस ब्लड के टब में गिर जाता है जहां उसे लगता है कि ब्लेड मर गया। और जब वहां से जा ही रहा होता है तभी ब्लेड निकलता है और फिर Reinhardt अपने आदमियों के साथ ब्लेड पे अटैक करता है पर ब्लेड उन सबको मार के ब्लेड अपने स्वॉर्ड से Reinhardt को बीच से काट देता है और Reinhardt वहीं मर जाता है। और whistler गोली से उस Reapers वाले कैप्सूल को उड़ा देता है। उसके बाद damaskinos को लिफ्ट से बाहर आके एक हेलीकॉप्टर की ओर जाते हुए दिखाया जाता है। तभी nyssa सारे गेट ब्लॉक कर देती ये कह के कि मैंने सबको रीसेट कर दिए हैं। तभी नोमैक आता है वहाँ और जाता है damaskinos के पास। तभी damaskinos उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो उसका बेटा है और उसे अपनाना चाहता है, पर नोमैक कहता है ये बात कहते वक्त आपके बोल लड़खड़ा क्यों रहे हैं और उसे मार डालता है। तभी nyssa कहती है भाई मुझे भी मारकर इस सर्किल को खत्म कर दो। तभी नोमैक उसके पास जाके कहता है तुम इसकी फेवरेट थी ना, और उसे बाइट करने लगता है। तभी ब्लेड आता है और उन दोनों फाइट होती है, जहां ब्लेड अपने अस्वार्ड से उसे मारता है तो वो उस अस्वार्ड को अपने शरीर से बाहर निकाल कर फेंकता है और ब्लेड से लड़ने लगता है, जहां वो ब्लेड के ऊपर भारी पड़ने लगता है। तभी जब वो ब्लेड को मारा होता है तभी ब्लेड की नजर उसके टूटे अस्वार्ड पे पड़ती है और जब नोमैक ब्लेड को उठा के कहता है कि फाइनली फादर का काम आज मैं पूरा करूंगा, तभी ब्लेड अपनी स्वार्ड उसके चेस्ट पे डाल देता है, जिससे कि वो सीधा जाके उसके हार्ट में लग जाता है और वो वहीं गिर जाता है और रिंग के एक जगह पे बैठ जाता है और मर जाता है। तभी ब्लेड nyssa के पास जाता है तो वो कहती है कि उसे सन देखना है और ब्लेड उसे बाहर लेके आता है और उसे बैठा देता है। तभी सनलाइट निकलता है और वो मर जाती है। उसी के साथ MOVIE का द एंड हो जाता है।